राधे कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, मुख शुद्धि हेतु खाना खाकर हम लोग अधिकतर सौंफ खाते हैं। सौंफ एक ऐसी चीज़ है जो हम ना केवल खुद खाते हैं बल्कि दूसरों को भी खिलाते हैं। और कुछ एक सब्जियों में तो सौंफ डलती भी है और टेस्टी हो जाती है वो सब्जियाँ। अचार में सौंफ डाली जाती है। You know तो सौंफ एक ऐसी चीज़ है कि हमारे डे टू डे लाइफ में बचपन से हम लोग इसको यूज़ करते आ रहे हैं। जब छोटे थे तो जैसे बच्चों को यदि लूज मोशन लग रहा हो तो उनको सौंफ का अर्क दिया जाता है, उससे कंट्रोल आ जाता है। दैट मीन्स सौंफ हमारे पाचन क्रिया को भी कंट्रोल में करती है। इसीलिए कहा जाता है खाना खाने के बाद में सौंफ ज़रूर खानी चाहिए। एक तो आपके मुख से आपने जो कुछ भी खाया है वो स्मेल सारी दूर हो जाती है और दूसरा डाइजेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। सौंफ ना केवल हमारे डे टू डे लाइफ में यूज़फुल है, हमारे स्टमक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करती है, हमारे मुख में से यदि कोई बदबू वगैरह आ रही हो तो उसको दूर करती है। इसके अलावा ज्योतिष शास्त्र में भी सौंफ का बहुत अधिक महत्व है। आपको यदि बुरे सपने आ रहे हैं, आप बहुत परेशान हैं इस चीज़ को लेकर, तो एक लाल रंग के कपड़े में थोड़ी सी सौंफ बांधकर अपने पिलो के अंदर रख लीजिए। पिलो मीन्स तकिया, अपने तकिए के अंदर रख लीजिए। और यदि आप वही पिलो डेली यूज़ करते हैं तो आप उसके पिलो कवर के अंदर डाल दीजिए, जिससे कि वो हमेशा आप यूज़ कर सकें। नहीं तो अपने सिरहाने नीचे रख कर और यदि आप सोते हैं तो आपको ऊटपटांग सपने आने बंद हो जाते हैं। ऐसे सपने जिनके लिए आप सोचने पर मजबूर हो जाते हैं या जिन सपनों को देखकर आपको डर लगता है, उस तरीके के सपने आने बंद हो जाते हैं। कहीं जा रहे हैं और हम, हमारा काम पूरा नहीं होता है तो बहुत परेशानी हो जाती है दोस्तों। हम घर से निकलते हैं कितना सोच विचार करके कि ये काम हमें करना है, ये पूरा हो जाएगा, नहीं हो रहा है पूरा, तो घर से निकलने से पहले आप सौंफ खा के निकलिए और हरे रंग का रुमाल, हरे रंग का रुमाल नहीं है तो आप हरे रंग का पीस ऑफ पेपर भी ले सकते हैं अपनी जेब में रखकर और जाइए और सौंफ ज़रूर खा के निकलिए तो आपका कार्य ज़रूर पूरा हो जाएगा। सौंफ का तो ये हाल है दोस्तों कि आप हम होटल्स में जाते हैं तो वहाँ भी खाने के बाद में सौंफ दी जाती है और हमारे घर में कोई मेहमान आता है तो उनको भी हम जाते समय सौंफ दी जाती है, हम देते हैं, हम जाते समय उनको हम सौंफ देते हैं। तो दोस्तों मेक इट अ पॉइंट कि आपके घर में कोई भी मेहमान आता है तो आप मेहमान को सौंफ ज़रूर खिलाइए। जब आप उनको जो भी चाय पानी पिला रहे हैं, खाना खिला रहे हैं, उसके बाद उनको सौंफ ज़रूर खिलाइए और सोने में सुहागा हो जाएगा यदि आप सौंफ के अंदर धागे वाली जो मिश्री आती है वो उस मिश्री को तोड़कर डालते हैं।
यदि आप सौंफ के अंदर मिश्री डालकर आपके घर पर आने वाले गेस्ट्स को जो भी आप खिलाते पिलाते हैं उसके बाद मुख शुद्धि हेतु आप जब उनको सौंफ देते हैं तो ऐसा करने से आपका शुक्र और चंद्र ये दोनों ग्रह बलवान होने शुरू हो जाते हैं। चंद्र मन का कारक होता है और शुक्र सुख और ऐश्वर्य। तो यदि ये दोनों ग्रह बलवान होंगे तो हमारा मानसिक तौर पे, मन के तौर पर हम स्ट्रांग होना शुरू हो जाएँगे और हमारा शुक्र भी बलवान हो गया तो हमें सुख और ऐश्वर्य के साधन बढ़ जाएँगे। तो सौंफ न केवल खाना ही अच्छा होता है बल्कि खिलाना भी अच्छा होता है। आप जितना सौंफ, आप देखिए हम कोई भी जैसे सुंदरकांड का पाठ है या कोई और भजन पूजन है या माता रानी का जगराता कहीं पर भी है तो वहाँ जब हम जाते हैं तो बीच बीच में हमें सौंफ के साथ मिश्री सर्व की जाती है। तो उसका रीज़न यही होता है कि सौंफ एक तो वहाँ आने वाले लोगों का जो गला सूखने वगैरह लगता है तो वो भी ठीक हो जाता है और सौंफ जो खिलाता है उसका शुक्र और उसका चंद्रमा स्ट्रांग होने लगता है। तो इन छोटी छोटी सी यदि हम अपनी डे टू डे लाइफ में छोटी छोटी सी इन बातों का हम ध्यान रखते हैं तो हमारे घर में सुख शांति और समृद्धि बढ़नी शुरू हो जाती है। हमारे रिश्ते मधु, मधुर होना शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, इन बातों का ध्यान रखिए और मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, हो सके तो दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिएगा। Okay friends, see you soon, bye.